आज से सिर्फ पांच दिन पहले हर कोई इस बात से 101% एग्री करता था, बॉलीवुड को मास सिनेमा बनाना नहीं आता, बिल्कुल नहीं। लार्जर देन लाइफ टाइप का सिनेमा देना ये सिर्फ साउथ फिल्म इंडस्ट्री के बस की बात है, वो लोग इसमें एक्सपर्ट हैं। तो फिर पिछले पांच दिनों में ऐसा क्या हुआ कि इस बात को सपोर्ट करने वालों का नंबर 100 से घटकर शायद अब सिर्फ 40-50% रह गया है। जवाब आप जानते थे हो, थिएटर्स में pathaan की एंट्री हो चुकी है, जिसके साथ ऑफिशियली बॉलीवुड ने अपना पहला कदम रख दिया है मास सिनेमा में। पांच दिन में 550 करोड़ का नंबर क्रॉस करना शायद इससे बड़ा सबूत कोई दूसरा नहीं होगा कि बॉलीवुड अच्छा मास सिनेमा बना सकता है और पब्लिक उसको जरूर देखेगी। और ये तो सिर्फ शुरुआत है, अभी मार्च में एंट्री हो जाएगी भोला की। उस फिल्म का teaser देखकर अलग ही टाइप की फीलिंग्स आ रही हैं, फोड़ देगी ये फिल्म थिएटर्स में 100%। इवन सलमान खान की फिल्म किसी का भाई किसी की जान, ये भी काफी बड़ा Surprise है। इसका teaser प्रॉपर मास सिनेमा की फीलिंग दे रहा है, एकदम जबरदस्त कमबैक हो सकता है तोड़फोड़ स्टाइल में। और इसके तुरंत बाद वापस थिएटर्स में लौट आएंगे shahrukh khan विद जवान। वहां तो बॉलीवुड और साउथ दोनों का डेडली कॉम्बिनेशन मौजूद है, वो फिल्म शायद pathaan के नंबर्स को भी क्रॉस कर सकती है। लेकिन क्या आप जानते हो ऊपर वाले सारे नाम छोटे छोटे बच्चे हैं उस फिल्म के सामने जिसकी डिमांड अब shahrukh khan का हर एक फैन कर रहा है पूरे दिल से। don 3 बॉस ये आजकल सोशल मीडिया पे काफी ट्रेंड कर रहा है। शाहरुख फैंस पूरी मेहनत से अपनी बात को फरहान अख्तर के कानों तक पहुंचाना चाहते हैं। ओरिजिनली उनका प्लान तो था don 3 बनाने का, जिसका हिंट उन्होंने डॉन 2 के एंडिंग सीन में डाला था। उसके बाद SRK का करियर थोड़ा ऊपर नीचे हो गया और वो खुद ब्रेक पे चले गए, ये समझने के लिए कि फैंस को उनसे आखिर चाहिए क्या। लेकिन अब बादशाह जंगल में लौट आया है और वापस जाने की उनको कोई जल्दी नहीं है। तो मैं फिलहाल आपको एक ऐसी गुड न्यूज सुनाने वाली हूँ जिसके बाद शायद आप पागल होकर नाचने लगोगे। don 3 के makers after the success of Pathaan really interested हो सकते हैं फिल्म बनाने के लिए। अंदर ही अंदर इसको लेकर काफी चर्चा हो रही है। मास सिनेमा का टाइम चल रहा है और shahrukh khan से बड़ा नाम बॉलीवुड में कोई दूसरा है नहीं। अब उसमें डॉन वाला फैक्टर जोड़ के देखो, box office पे ऐसा तमाशा हो जाएगा ना कि गिनती गिनने के लिए कैलकुलेटर्स कम पड़ जाएंगे। फाड़ डालेगी don 3 सारे रिकॉर्ड्स को। कमाल की बात जानते हैं क्या, pathaan से इंस्पायर होकर don 3 के डायरेक्टर फरहान अख्तर अपना खुद का डॉन यूनिवर्स भी बना सकते हैं, ऐसे हिंट्स मिले हैं। जी हाँ, न्यूज ऐसी भी आ रही है कि don 3 की स्क्रिप्ट पे वो ऑलरेडी काम शुरू कर चुके हैं और इस बार फिल्म में एक नहीं दो दो डॉन एक साथ नजर आएंगे। shahrukh khan प्लस अमिताभ बच्चन दोनों का क्रॉसओवर हो सकता है don 3 के अंदर। फिलहाल प्लान्स तो बिल्कुल ऐसे ही हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, फिल्म में विलन फेसेस के लिए भी बड़े बड़े एक्टर्स को सिलेक्ट किया जाएगा, हीरो के टक्कर का विलन। और हाँ, ज्यादा चौंकिएगा मत अगर रीजनल फिल्मों के एक्टर्स आपको इस फिल्म में देखने को मिल जाएं, सब कुछ पॉसिबल है। अब देखो, ये आइडिया बुरा तो बिल्कुल नहीं है, प्लस shahrukh khan मशहूर ही हैं हमेशा अपने फैंस के दिल की बात सुनने के लिए। तो क्यों ना ट्विटर पे चल के hashtag we want Don 3 trend करवाया जाए आज के आज, अभी के अभी। क्या बोलते हो? pathaan, जवान, डंकी के बाद क्या? इस सवाल के जवाब का इंतजार मत करो, हमें चाहिए don 3। फिल्म बनाने में चाहे जितना टाइम ले लो, लेकिन एक छोटा सा अनाउंसमेंट तो हम लोग भी डिजर्व करते हैं, है ना। इस बात को बिल्कुल हल्के में मत लेना आप। अभी सबसे ज्यादा चांसेस हैं कि फैंस अपनी सारी बातें मनवा सकते हैं shahrukh khan से। आप ट्विटर पे जाके हल्ला तो करो, थोड़ा शोर मचाओ, वादा है मेरा आवाज ऊपर तक पहुंच जाएगी। बताओ फिर क्या बोलती पब्लिक, don 3 बननी चाहिए या नहीं? अगर हाँ तो pathaan के रिकॉर्ड्स तोड़ सकती है वो फिल्म। ट्विटर पे जा रहे हो ना तुम या नहीं, अभी बताओ मुझे नीचे लिखकर। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.